प्रसिद्ध कथावाचक devkinandan maharaj को मिली जान से मारने की धमकी, आखिर किसने किया कॉल, पुलिस हुई सतर्क। जी हां, प्रसिद्ध कथावाचक devkinandan maharaj को जान से मारने की धमकी मिली है। सऊदी अरब से एक अज्ञात कॉल के जरिए महाराज को जिंदा जलाने की धमकी दी गई, जिसके बाद महाराष्ट्र पुलिस ने मामले पर संज्ञान लेकर एनसीआर दर्ज किया है और कथा पंडाल की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। बावजूद उसके धर्मगुरु की सुरक्षा को लेकर उनके परिवार और शिष्यों में चिंता बढ़ती जा रही है। वहीं मामले को लेकर devkinandan maharaj का कहना है कि इससे पहले भी हनुमान जयंती के अवसर पर उन्हें दुबई से जान से मारने की धमकी भरा कॉल आया था। आपको बता दें कि devkinandan maharaj सनातन धर्म के लिए मुखर होकर बोलते हैं और लफ्जियात पर भी उनके कई बयान चर्चा के विषय बने रहते हैं। अब देखने वाली बात यह है कि मामला संज्ञान में आने के बाद पुलिस प्रशासन क्या कदम उठाती है और कब तक आरोपियों का पता लगाती है। तो ये थी इस वक्त की ब्रेकिंग अपडेट। ऐसे ही खबरों में बने रहने के लिए वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और mobile news 24 को सब्सक्राइब करें।